Welcome student, आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे projection of plane की एक प्रॉब्लम को, और ये है वो क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमें दिया गया है draw the projection of a circular plate of negligible thickness of 50 mm diameter passing through the resting point make 60 degree with VP and the plate make 45 degree to HP। तो ये हमारा एक प्लेन का क्वेश्चन है जिसको हमें सॉल्व करना है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो AutoCAD की इनिशियल सेटिंग मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर हमारी लेयर्स वगैरह सब आ रही हैं पहले से ही, और हमने ये ब्रैकेट वगैरह भी बना लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। सबसे पहले हम यहाँ पर प्रोजेक्शन लेयर सेलेक्ट कर लेते हैं, देन लाइन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद मिडल से हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, एफ एट प्रेस करेंगे ताकि हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ हो। देन यहाँ पर हम लिखेंगे X, then opposite side we write Y, okay. Then we have to draw a circle over here. So that is the top view of the circle. So we select object line. So after that we click on circle. So you have to click here, you have to select circle with diameter, then click once and then enter the diameter, that is 50. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा सर्कल बनकर तैयार हो गया है। इसके बाद आप प्रोजेक्शन लाइन पर क्लिक करेंगे, then you have to click on line, then from here you make a straight line like this, then escape, then space bar, then again from here to here, okay. इसके बाद आपको इस सर्किल को स्प्लिट करना है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट अचीव कर पाएँ। तो उसके लिए आप लाइन पर क्लिक कीजिएगा, एक लाइन यहाँ से यहाँ ड्रॉ कर सकते हैं लाइक दिस, देन अगेन एक लाइन यहाँ से यहाँ ड्रॉ करेंगे लाइक दिस, देन अगेन आप इस लाइन पर क्लिक करेंगे एंड देन रोटेट पर क्लिक करेंगे। You have to click on the centre, then enter the angle of 45 like this. इसके बाद इस वर्टिकल लाइन को क्लिक करेंगे, then rotate about this center point and then enter 45. So you can see the line is rotated, and again you have to draw this line like this, then from here to here, okay. इसके बाद आप यहाँ पर नेमिंग कर सकते हैं, यहाँ पर आप लिखेंगे A, then this one is B, then this one is C, then D, then E, then F, then G and then H. Okay, after that आप लाइन पर क्लिक कीजिएगा, उसके बाद ऊपर जाएंगे यहाँ से स्ट्रेट और यहाँ पर क्लिक करेंगे, then again escape, then again space bar press करेंगे, देन यहाँ से यहाँ, then escape, then again space bar, then यहाँ से यहाँ। ओके, तो ये हमारे सारे पॉइंट्स के प्रोजेक्शन यहाँ पर आ गए हैं। इसके बाद आप यहाँ पर ऑब्जेक्ट पर क्लिक करेंगे, देन लाइन पर। अब यहाँ से यहाँ तक हमारा फ्रंट व्यू आएगा, लेकिन इस लाइन को आप स्प्लिट वे में ड्रॉ करेंगे। Then you have to click once, then again one click, then again click here, then again click here, then again click here, then escape. अब देखिएगा ये आपका टॉप व्यू है और ये आपका फ्रंट व्यू है। जब वो जो प्लेट है वो HP पर रेस्ट कर रही होगी, उस कंडीशन में ये हमारा टॉप व्यू होगा और ये हमारा फ्रंट व्यू होगा। इसको हमने स्प्लिट वे में इसलिए ड्रॉ किया है ताकि ये सारी की सारी लाइंस अलग-अलग आए। ओके, इससे ये फ़ायदा होगा कि हमारे पास हर पॉइंट का अलग-अलग नोटेशन आ जाएगा। ये हमारा ई डैश होगा, देन यहाँ पर हमें मिलेगा P dash and then bracket में एच डैश। ओके, आप इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लीजिएगा like this. Okay, then again यहाँ पर हमें मिलेगा C dash, C dash and then bracket में जी डैश, देन यहाँ पर हमें मिलेगा डी डैश ब्रैकेट में एफ डैश और लास्ट में हमें मिलेगा यहाँ पर ई डैश। ये ई डैश ये वाला पॉइंट है जो यहाँ पर इस कॉर्नर पर होगा। एक्चुअली यहाँ जगह नहीं बची है तो इसलिए मैं इसको नीचे ड्रॉ कर दे रहा हूँ। इसके बाद आप इस लाइन को सिलेक्ट करेंगे completely, then click on copy, then click on this corner और उसके बाद स्ट्रेट इसको यहाँ पर ले आएंगे, देन इसके प्रेस करेंगे। उससे ये फ़ायदा हुआ है कि ये पूरी की पूरी लाइन आपकी यहाँ पर आ चुकी है। देन अगेन आप फिर से इसको सिलेक्ट करेंगे और रोटेट पर क्लिक करेंगे और इस स्टार्टिंग पॉइंट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर। इसके बाद आप इसे रोटेट कर सकते हैं, जो भी एंगल आपको दिया होगा क्वेश्चन में। हमें 45 का एंगल दिया है तो we enter the 45 angle, then enter. तो ये यहाँ पर इंक्लाइन हो चुकी है लाइन अब। इसके बाद हम प्रोजेक्शन लाइन पर क्लिक करेंगे, देन यहाँ लाइन पर क्लिक करेंगे, यहाँ ए से लाइन स्ट्रेट नीचे आएगी, State like this. Then again the end point is here, you can see that यहाँ पर हमारा एंड पॉइंट होगा, ये एंड पॉइंट है, इसीलिए हमने इस लाइन को स्प्लिट वे में ड्रॉ किया था ताकि हमें एंड पॉइंट मिल जाए। यहाँ से हम उस लाइन को नीचे लेकर आएंगे like this, then escape, then again space bar. उसके बाद दूसरी लाइन का एंड पॉइंट हमें यहाँ मिलेगा, ये वाला। ओके, देन नीचे तक ड्रॉ करेंगे इसको भी, escape, then again space bar, then next यहाँ से नीचे click, escape, then space bar, then यहाँ से नीचे। अब देखिएगा यहाँ से जो ए वाली लाइन आ रही है और इधर से जो ए वाली लाइन आएगी, तो जहाँ ये एक दूसरे को कट करेंगी वहाँ पर हमें मिलेगा A point. Here we will see the A point. Okay, similarly यहाँ बी से इस बी को टच करने वाली लाइन हमारी ये वाली लाइन, यहाँ पर हमारा बी होगा। सिमिलरली यहाँ बी से इस लाइन को बी से, यहाँ से बी से लाइन ऊपर, सिमिलरली यहाँ बी से लाइन आएगी और यहाँ ऊपर से जो बी वाली लाइन आ रही है ये एक दूसरे को जहाँ टच करेंगी तो ये वाला पॉइंट हमारा बी होगा। तो आप यहाँ पर बी लिख सकते हैं, here you can type B. Okay, then again आप लाइन पर क्लिक करेंगे और यहाँ ई से एक लाइन को लेकर चलेंगे। यहाँ से ई से लाइन आ रही है और ऊपर से जो लाइन आ रही है ई से वो ये मिडिल वाली है, तो जहाँ एक दूसरे को टच करेंगे यहाँ पर आपका ई पॉइंट होगा, आप यहाँ पर लिख दीजिएगा ई। ओके, देन अगेन आप लाइन पर क्लिक करेंगे और ये ई वाली लाइन जो है इसी को हम आगे एक्सटेंड करेंगे, तो ये हमारी ई वाली लाइन ये है लाइक दिस, तो यहाँ पर हमारा पॉइंट होगा ई। ओके, देन अगेन आप लाइन पर क्लिक करेंगे और डी पॉइंट के लिए आप यहाँ से चलेंगे, यहाँ से इसको एक्सटेंड करेंगे और डी से देखिएगा यहाँ से लाइन आ रही है ऊपर से और ये एक दूसरे को यहाँ टच करेंगी तो यहाँ हमारा पॉइंट होगा डी, तो आप यहाँ पर डी टाइप कर दीजिएगा, डी। ओके, इसी तरीके से हम इन सारे पॉइंट्स को मिला लेंगे। तो यहाँ से मैं फिर से एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ एच से और उस लाइन को यहाँ से यहाँ तक ड्रॉ कर रहा हूँ, क्योंकि इसी लाइन पर हमें एच मिलेगा तो यहाँ पर हमें एफ मिलेगा और यहाँ पर हमें एच मिलेगा। सिमिलरली और जी हमें मिलेगा यहाँ पर। ओके, इनकी नेमिंग में कर देता हूँ, तो टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमें जी मिलेगा।
देन अगेन यहाँ पर हमें F मिलेगा और यहाँ पर हमें H मिलेगा। ओके, सो अब हमारे पास सारे पॉइंट्स आ चुके हैं। यहाँ पर A है, ये आपका B है, E, देन सॉरी यहाँ पर हमने E लिख दिया है गलती से, हम इसको एडिट कर लेते हैं, ये हमारा C पॉइंट होगा। ओके, तो यहाँ A, B, C, D, E, F, G, H, ये सारे पॉइंट्स के लिए ही हमने इस सर्किल को डिवाइड किया था ताकि हमारे पास एक एक्चुअल लोकेशन आ जाए जहाँ से हमारा वो सर्किल पास होगा। तो वो लोकेशन हमारे पास आ चुकी है। हम ऑब्जेक्ट लाइन पर क्लिक करेंगे। ऑब्जेक्ट लाइन पर क्लिक करने के बाद you have to type spline. Spline type करने के बाद आप एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आप यहाँ ए से स्टार्ट करेंगे, क्लिक करेंगे ए पर, then you have to click on B, then you have to click on C, then click on D, then E, then on click on F, then click on G, then H and then again A and then click enter. जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपका सर्किल बनकर आ जाएगा जब वो HP के साथ इंक्लाइन होगा। ये एंगल हमें जो दिया हुआ था, यहाँ पर हम एंगल मेजर करके दिखा देते हैं। ये एंगल हमें क्वेश्चन में 45 का दिया हुआ था। तो जब ये जो प्लेट है वो 45 का एंगल बनाएगी तो उसका जो टॉप व्यू होगा वो कुछ इस तरीके का दिखेगा और ये उसका फ्रंट व्यू होगा। तो इसके बाद जब हम VP के साथ एंगल बनाते हैं तो हम इस पूरे क्वेश्चन को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। इस तरीके से हम इसको सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद कॉपी पर क्लिक करेंगे और इस पॉइंट से उठाएंगे इसको और यहाँ लेकर रख देंगे। बट अगर आप इसको इस, इस तरीके से कॉपी करते हैं तो आप देखेंगे सिर्फ आपके पास कुछ ही पॉइंट आ रहे हैं, आपके पास ये एच पॉइंट कहाँ से स्टार्ट होगा ये आपके पास नहीं आ पाएगा। तो इसलिए आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ करनी है यहाँ पर, इसको मैं डिलीट कर दे रहा हूँ। वो ये है कि जो भी आपकी ये लाइंस हैं आप इस पर एक ओवरलैपिंग लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर आप प्रोजेक्शन लाइन पर क्लिक करेंगे, then you have to click on line, then from here you have to click here, then click here on F, then click on here D, then click on here B, then click on here on H, then again you have to click on here to here, यहाँ पर, then escape, then again click draw a line from here to here. ये ओवरलैपिंग लाइन ड्रॉ करने से हमारा ये फ़ायदा हुआ है कि अब जब हम इसको कॉपी करेंगे तो आप देखिएगा इसके साथ साथ हमारे पास वो सारे पॉइंट्स आ जाएंगे जहां से हमें लाइंस को ऊपर लेकर जाना है, यानी एच पॉइंट हमारा यहाँ है और एफ पॉइंट यहाँ पर। ओके, इसके बाद आप देखेंगे कि क्वेश्चन में बोला गया है diagonal जो कि उसकी circumference से पास हो रहा है, यहाँ से वो 45 का एंगल बना है। तो diagonal जो है हमारा वो ए ई है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा diagonal है। तो हम इसको इस तरीके से इंक्लाइन करेंगे कि ये हमारा diagonal A E VP के साथ एंगल बनाए, जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है 60। तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगा, सिलेक्ट करने के बाद रोटेट पर क्लिक करेंगे, देन आप ए पॉइंट पर क्लिक करेंगे और एंगल फीड करेंगे 60 और एंटर कर देंगे। अब आप देखिएगा कि ये हमारा diagonal इसके साथ अब 60 का एंगल बना रहा है। थोड़ा सा इसको नीचे मूव कर लेते हैं, click on move and then click here like this. Okay, measuring tool पर क्लिक करेंगे, एंगल मेजरिंग टूल, ये आपका diagonal ए, ए ई और ये आपकी लाइन, इनके बीच का जो एंगल क्वेश्चन में दिया हुआ है वो 60 है, तो हमने अब इसको 60 पर इंक्लाइन कर दिया है। इसके बाद आप सारे पॉइंट्स को ऊपर लेकर जाएंगे और इसी तरीके से यहाँ से भी प्रोजेक्शन जाएगा और आपको यहाँ पर फ्रंट व्यू मिल जाएगा। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे लाइन पर, देन ए पॉइंट आपका यहाँ है, देखिएगा ए पॉइंट आपका यहाँ है, तो यहाँ से स्ट्रेट लाइन ऊपर तक जाएगी। तो मैं यहाँ पर एफ एट क्लिक कर दे रहा हूँ ताकि स्ट्रेट लाइन ऊपर तक जाए। और आप देखिएगा कि यहाँ से लाइन ए से ऊपर जा रही है और यहाँ से भी ए से इधर आएगी, तो ये ए को यहाँ टच करेगी। दोनों लाइन एक दूसरे को जहाँ टच करेगी, ए यहाँ पर है तो यहाँ से ए वाली लाइन ये ऑलरेडी ड्रॉ हो रखी है और यहाँ से ए जाएगा तो यहाँ पर हमें मिलेगा ए पॉइंट। तो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ दिस इज माई ए, तो ये हमें मिल चुका है ए पॉइंट। इसी तरीके से आप बी के लिए ड्रॉ करेंगे, आप लाइन पर क्लिक करेंगे एंड बी पॉइंट पर क्लिक करेंगे जो कि ये है, यहाँ से स्ट्रेट ऊपर तक जाएंगे, तो मैं यहाँ ऊपर तक ड्रॉ कर दे रहा हूँ। ओके, देन अगेन सिमिलरली आप हर पॉइंट से यहाँ ऊपर की डायरेक्शन में लाइन ड्रॉ कर देंगे like here. So you can see this B point is on the same line, but if you zoom this thing it is not on the same line. You can see here it, it has some difference. तो आप इसको अलग से ऊपर तक ड्रॉ कीजिएगा लाइक हियर। ओके, ये देखिएगा ये दोनों लाइन अलग-अलग हैं, एक नहीं है। इसके बाद आप ई पॉइंट से लाइन ऊपर की ओर ड्रॉ कीजिएगा। ये देखिएगा कि ये ई पॉइंट से पास नहीं हो रही है, ये अलग लाइन है। तो आप इसको थोड़ा जूम कर लीजिएगा, तभी आप इसको एकदम सही ड्रॉ कर पाएंगे, नहीं तो ये हमेशा गलत ही ड्रॉ होगी लाइक दिस। देन यहाँ पर भी ये एफ से पास नहीं होती है लाइन, ये मेरा एफ पॉइंट है यहाँ पर, यहाँ से ऊपर जाएगी लाइन स्ट्रेट ऊपर तक ये। देन अगेन आप जी से ड्रॉ करेंगे लाइन यहाँ से स्ट्रेट ऊपर तक। ओके, अगेन आप यहाँ से एच से ड्रॉ करेंगे लाइन स्ट्रेट ऊपर तक। ये देखिएगा ये लाइन अलग आती है एच के थोड़ा सा इधर। ओके, तो आपने ये सारी लाइंस ड्रॉ कर दी हैं। ओके, तो यहाँ पर आपको ए मिला है और जब ये बी वाली लाइन ऊपर जाती है हमें यहाँ मिलेगी। Then click on line, then click on here, तो यहाँ से हमें ये बी वाली लाइन पर टच करता है जहाँ, तो ये हमारी बी वाली लाइन है लाइक हियर। ओके, तो ये हमारी बी वाली लाइन है here. Then again you click on line, then C, C मिलेगा हमें यहाँ पर, ये देखिएगा सी वाली लाइन यहाँ पर है तो यहाँ तक क्लिक कर देंगे। Then again click on D, D हमें मिलेगा यहाँ पर लास्ट वाली लाइन के पास यहाँ। Then, then again E, E point पर यहाँ क्लिक करेंगे और देन ई, ई पॉइंट यहाँ पर है, यहाँ से हम इधर जाएँगे और ये देखिएगा ई वाली लाइन यहाँ से आ रही है और ये आगे वाली लाइन ई है तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे। Okay, then again you have to click again, तो ई के बाद यहाँ पर एफ पॉइंट है, तो अब एफ देखिएगा, एफ हमें मिल रहा है यहाँ पर और यहाँ से एफ वाली लाइन यहाँ से जा रही है और यहाँ से भी एफ वाली लाइन जाएगी, तो यहाँ ये एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो ये वाली लाइन हमारी एफ है। ओके, जो कि ऑलरेडी ड्रॉ हो रखी है यहाँ से यहाँ तक। डन। देन जी वाली लाइन यहाँ से जा रही है और जी वाली लाइन हमारी यहाँ से जा रही है बीच मिडल से, तो यहाँ पर हमारा जी होगा और इसके बाद ये यहीं पर हमारा एच होगा, तो एच वाली लाइन भी ऑलरेडी ड्रॉ हो चुकी है। तो ये सारे पॉइंट्स हमारे यहाँ पर आ चुके हैं। बस इन सब की नेमिंग कर देते हैं। क्लिक ऑन टेक्स्ट, देखिएगा बी हमारा यहाँ से जा रहा है और बी इसके बाद फिर हमें यहाँ मिलेगा इस वाली लाइन पर, तो ये वाली लाइन रह गई है, हम इसको ड्रॉ कर देते हैं एक्सटेंड करके, यहाँ से यहाँ तक हमारा बी होगा, तो ये बी है। यहाँ, यहाँ से ये देखिएगा यहाँ बी है तो यहाँ से बी ऊपर जा रहा है और यहाँ से भी बी ऊपर जा रहा है, तो ये वाला पॉइंट हमारा बी है, तो इसलिए आप यहाँ पर बी लिख दीजिएगा। It's my B dash. Okay, because हम फ्रंट व्यू ड्रॉ कर रहे हैं तो ये बी डैश होगा। सिमिलरली जो हमने यहाँ पर ए लिखा था, it, it is E A dash. Okay, यहाँ से सी ऊपर जा रहा है और यहाँ से सी इधर जा रहा है, तो यहाँ पर हमारा कौन सा पॉइंट होगा, सी डैश। ठीक है, तो यहाँ हम सी डैश लिख देते हैं। ओके, देन इसके बाद डी यहाँ से ऊपर जा रहा है और डी यहाँ से इसके जस्ट ऊपर यहाँ पर डी डैश होगा, here D dash, D dash. Okay, E हमारा यहाँ पर होगा, इट्स ई, तो देन अगेन क्लिक हियर, तो यहाँ पर हमारा ई डैश होगा, ई डैश।
देन यहाँ पर हमारा F होगा, यहाँ पर ये देखिएगा यहाँ से F वाली लाइन आ रही है और यहाँ टच कर रही है F वाली लाइन को, तो इस इंटरसेक्शन पर हमारा F होगा, तो यहाँ हम F लिख देते हैं। तो ये मेरा F डैश होगा बिकॉज फ्रंट व्यू है। और इसी तरीके से यहाँ पर हमारा G होगा और यहाँ पर हमारा H होगा, तो हम यहाँ पर G लिख देते हैं, it's my G dash and here is H dash. Okay, तो हमारे पास सारे पॉइंट आ चुके हैं। इसके बाद आप यहाँ पर लेयर चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट, देन टाइप करेंगे स्प्लाइन, एंटर कर देंगे। तो आप यहाँ G से स्टार्ट कीजिएगा, तो ये पॉइंट हमारा G है, G के बाद यहाँ H पे क्लिक करेंगे, देन H के बाद यहाँ A पर क्लिक करेंगे, ये पॉइंट A है यहाँ पर, देन B पर क्लिक करेंगे, ये वाला पॉइंट B है, B के बाद C पर क्लिक करेंगे, C के बाद D पर, D के बाद E पर, E के बाद F, F के बाद यहाँ पर वापस से G, और इसके बाद आप एंटर कर देंगे। जो आपका सर्किल था वो कुछ इलिप्स शेप में दिखेगा। तो ये आपका कंप्लीट प्रोजेक्शन है उस क्वेश्चन का, जब वो HP के साथ 45 का एंगल बना रही है और VP के साथ 60 का एंगल बना रही है। ये बाकी क्वेश्चन से थोड़ा सा डिफरेंट है, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर सर्किल दिया होता है, हमारे पास एजेस होती हैं पेंटागन में और स्क्वायर में और रेक्टेंगल में, बट यहाँ पर एजेस नहीं होती, तो इसलिए हमने इसको स्प्लिट किया काफ़ी सारे पॉइंट्स में। ये देखिएगा काफ़ी सारे पॉइंट्स में हमने इसको स्प्लिट किया ताकि हमारे पास जो कर्व है उसकी एक्चुअल लोकेशन आ जाए, उसके बहुत सारे डेटा पॉइंट्स आ जाएं जिसके थ्रू हम उसको कंप्लीट ड्रॉ कर पाएँ। तो ये है आपका फाइनल क्वेश्चन का आंसर। सो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। So thank you for watching.
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.